अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स। तो चलिए आइए आज हम vegetable with chicken and cheesy paratha बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे वाइट वाला आटा लिया है। ये दो कप लूँगी मैं गंदम का आटा। अब दो कप और मैं इसमें मैदा ऐड करूँगी। मैदा डाल रहे हैं दो कप। आपने जितनी क्वांटिटी में बनाना हो उस हिसाब से ले लीजिएगा। नमक डालूंगी इसमें मैं हस्बे ज़ायका। मिक्स कर लेंगे इसे ताकि इक्वल हो जाए। मिक्स कर लिया इसे। अब पानी डालते जाएंगे। अच्छी सी एक नरम सी डो इसकी तैयार कर लेंगे, जैसे नॉर्मल आटा गूंथते हैं हम चपाती के लिए घर में। यहाँ पे टू टेबल स्पून मैं ऑयल डाल रही हूँ इसमें। तो मैं इसको दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर दूँगी। डो को कवर करके रख दूँगी थर्टी मिनट्स के लिए रेस्ट होने के लिए। इसके साथ ही अब मैं आपको बता दूं, ये दो प्याली मेरे पास चिकन है जिनको बॉईल करके रेशा कर लीजिएगा। नमक और लहसुन डाल के बॉईल कीजिएगा। उसके बाद मेरे पास फ्रेश लहसुन का दरदरा हुआ कूटा है मैंने फ्रेश, इसको वन टेबल स्पून। दो अदद हरी मिर्ची है मेरे पास, नमक हस्बे ज़ायका है, काली मिर्च वन एंड हाफ टी स्पून लूँगी मैं, हरा धनिया टू टेबल स्पून है मेरे पास, हरी प्याज जो है ये वन छोटी प्याली है मेरे पास, तकरीबन फोर फाइव टेबल स्पून है। ये गाजर है मेरे पास और ये बंद गोभी लिया है, इसको भी ऐसे बारीक चॉप कर लीजिएगा। यहाँ पे शिमला मिर्च है मेरे पास, इस तरह की कट कर हुई कट कर लीजिएगा इस तरह बारीक में। तो हम इसका वेजिटेबल चीज़ी पराठा तभी बनेगा। तो हम चलते हैं अपने पैन की तरफ जो कि हमने प्रीहीट होने के लिए रख दिया है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ मैं three to four tablespoon oil डाल रही हूँ। इसके साथ ही मैं यहाँ पे लहसुन जो मैंने दरदरा सा फ्रेश चॉप किया है, थोड़ा पीसा है इसे, वो डालूंगी। थोड़ा सा इसे पकाएंगे हम। यहाँ पे चिकन ऐड कर दूंगी।
बिल्कुल लो फ्लेम है हमारा। अब मैं यहाँ पे हरी मिर्ची ऐड कर दूँगी, ये भी पक जाएगी थोड़ी सी और हमारे चिकन में भी फ्लेवर चला जाएगा। थर्टी सेकेंड हमने अपनी हरी मिर्ची डाल के पकाया। अब मैं इसमें हरी प्याज डाल रही हूँ। पंद्रह सेकेंड इसे भी पकाएंगे हम। इसके बाद इसमें हम गाजर डालेंगे। अब गाजर डाल रहे हैं इसमें। यहाँ पे शिमला मिर्च डाल देंगे, इसको भी थर्टी सेकेंड पका लेंगे। यहाँ नमक ऐड कर रही हूँ मैं हस्बे जायका। नमक पहले ऐड करने से सब्जियाँ पानी छोड़ देती हैं, इसलिए अब मैं एंड में ऐड कर रही हूँ। काली मिर्च powder one and half teaspoon. अब मैं यहाँ पे बंद गोभी ऐड कर दूँगी। हमने सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं कुक करना है, तो पराठा बनेगा इसका तो उसमें भी ये कुक होंगे। हमने बस इसे थोड़ा सा नाइन्टी एटी सेवेंटी परसेंट हमने कुक करना है, बाकी पराठे में भी जाके ये कुक होगा। और थोड़ी कच्ची कच्ची सब्जी मुंह में आए तो उसी में मज़ा आता है। तो ज़रूर इंशाल्लाह बहुत अच्छा बनेगा ये हमारा। यहाँ धनिया डाल दिया है और फाइव सेकंड के बाद मैं यहाँ फ्लेम ऑफ कर दूँगी। चेडर चीज़ को ग्रेट कर लेंगे। मोज़रेला चीज़ को हमने ग्रेट कर लिया है। धनिया डालने के बाद हमने फ्लेम ऑफ कर दिया था। अब इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखते हैं और चलते हैं अपने पराठे बनाने की तरफ। चलिए आइए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं। हम छोटा सा पेड़ा लेंगे हम यहाँ। इसी तरह हम पेड़े बनाते जाएंगे अपने। थोड़ा सा इस पर मैदा डस्ट किया है, रोटी की तरह गोल इसको शेप दे देना है हमने। चीज़ डाल देंगे हम हम इसके ऊपर अच्छी तरह भर भर के। इसके बाद इसको मैं यहाँ से फोल्ड करूँगी, दूसरा फोल्ड यहाँ देंगे हम।
बिल्कुल स्लो अपना बेलन रखते हुए इसको हम बेलेंगे और गोल्डन कलर आने तक हम दोनों तरफ से इसे पकाएंगे। पलट दिया है मैंने, अभी और थोड़ा ऊपर भी रंग देना है, नीचे भी, तो फिर उसके बाद इसे यहाँ से निकाल देंगे हम। दो मिनट मुझे एक साइड पे लगे हैं, तीन मिनट इस तरह दूसरी साइड पे लगे हैं। तो चलिए मैं इसको निकाल देती हूँ। फिर दूसरे में भी हम फिलिंग डाल देंगे, अच्छी तरह इसको फैला लेंगे। इसके बाद फिर मैं यहीं से फोल्ड करूँगी इसे, फिर दूसरा फोल्ड। मीडियम फ्लेम पे रख के इसे पकाना है। दूसरी तरफ पलट देते हैं, इस तरफ से कुक हो गया ये। चलिए आइए मेरे प्यारे व्यूअर्स, हमारे वेजिटेबल चीज़ी पराठे। चलिए इन्हें कट करते हैं। चलिए आपको इसे खोल के दिखा दें। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।